रतन रतन तुम तुम क्या कर रहे हो दूर रहो मुझसे मेरे पास मताना बहुत हो गया तेरा दूर दूर भागना बुल बुल रानी पिंजरे में फस गई न अब कौन बचाएगा तुम्हें मुझसे आजा मेरे पास कलर्स के सीरियल मेरा बालम थानेदार में आज बुल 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 बुरी फस गई है क्योंकि आज उसका वीर उसके पास नहीं वो तो सिर्फ अपने वीर का इंतजार कर रही है लेकिन उसका वीर नहीं बलकि रतन आता है जिसकी बुरी नजर बुल बुल पर है तबी तो देखे कैसे मौके का फाइदा उठा कर रतन बुलबुल को हासल करने की फिराक में है मासा और जो पापा सा है उन लोगों ने एक कुछ डिसाइड किया है कि वो वीर और बुलबुल को थोड़े थोड़े टाइम के लिए फैमिली से दूर एक रिजॉर्ट में भेज़ देंगे और वो दोनों अभी आये हैं लेकिन उन दोनों के बीच में अभी भी वो अकवर्डनेस है बुलबुल समझनी पा रही है मैं कैसे बात करू क्या करू और जब तक वो लोग ज़ादा बात कर पाते और अच्छे से कॉलिटी टाइम स्पेंड कर पाते तब तक रतन आ जाते हैं जो बुलबुल के लाइफ में एक बहुत बड़ा जटका है उसके ले क्योंकि पहले बुलबुल की शादी उन से होने वाली थी तो वो सारी चीजे वो एकी बार रतन को देखके काफी शौक डो जाती है और फिर थानेदार सा जो है वो अपनी बुलबुल को रेस्क्यू करते हैं तो आप देखे आए होप आपको इंट्रेस्टिंग लगेंगे एपिसोड्स फिलाल तो बुलबुल रतन से बचने की कोशिश कर रही है और बुलबुल के बालम थानेदार थाने में बंद है क्योंकि उन्हें बंद करके रतन आया है और रतन उसकी तुछ बुलबुल और वीर से जानी दुश्मनी है जो रतन है उनका अपना एक है कि कहीं ना कहीं कि मेरी शादी एक तो नहीं हो पाए वीर से इसकी शादी हो गई तो उन्हें एक बदला लेना है फिर पापा जो है मेरे उनसे भी कुछ-कुछ चीजे है जिसे वो अर्रेडी भढ़के वह तो वो तीन-चार चीजे है जो रतन ज वो आके ये कहते है कि जो तुम्हारे थानेदार सा है वो थाने में तो अब ये सुनना बुल-बुल के लिए और शौकिंग हो जाता है तो अब कैसे वो इस चीज को डील करेगी क्योंकि उसके लिए बहुत ट्रॉमेटाइजिंग है अचानक एक ऐसे इंसान को देखना जिस हम तो घोलते ही हैं आपकी जिन्दगी में 24-7 entertainment की मिठास तो अगर आपको ये विडियो पसद आया है आप इसे लाइक करें कमेंट देके अपनी राइज जरूर दे और ऐसे ही एक्स्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्स्प्राइब जरूर करें अगर आप यही कोई भी entertainment का अपडेट